परिचय।
वाह, ये सचमुच मजेदार है। इतने प्रकार के शैल, पत्थर या चट्टान। मैंने पढ़ा है कि आरंभिक मनुष्य पत्थरों को रगड़कर आग पैदा करते थे। हाँ प्रिय, तुम सही कह रही हो। बल्कि आज के जमाने में भी चट्टानों का मनुष्य के दैनिक जीवन में काफी महत्व है। वाह, कितना रंगीन है। ये क्या है माँ? ये खनिज है।
छात्रों, समूची पृथ्वी विभिन्न प्रकार के शैलों और खनिजों से बनी है। इनके बारे में इस अध्याय शैल और खनिज में और जानने के लिए हमारे साथ आइए। आओ सीखें। शैलों के बारे में बताना। शैलों के तीन प्रकार, आग्नेय, अवसादी और कायांतरित शैल के बारे में बताना। खनिज के बारे में बताना। खनिज के उदाहरण बताना। खनिज और शैलों का उपयोग बताना। शैल। शैल हमारे चारों तरफ हैं। आपके आंगन में, गली में, सड़क पर, जहां आप देखेंगे वहां शैल देख सकते हैं। पेंसिल की नोक, चाक और ईंट सभी शैल हैं। पृथ्वी के बाह्य पटल के पदार्थ से बना हुआ कोई भी प्राकृतिक द्रव्यमान शैल कहलाता है। क्या आप जानते हैं कि रेत और कीचड़ भी शैल का प्रकार होते हैं? शैल विभिन्न आकार और रंग का होता है। वह प्रक्रिया जो शैल को छोटे टुकड़ों में तोड़ती है उसे अपक्षयण कहते हैं। शैल के प्रकार। हम जानते हैं कि पृथ्वी का बाह्य पटल विभिन्न प्रकार के शैल से बना होता है। तीन मुख्य प्रकार हैं: आग्नेय शैल, अवसादी शैल और कायांतरित शैल। आइए इनके बारे में विस्तार से अध्ययन करें।
आग्नेय शैल। आग्नेय यानी आग से बना हुआ। जब ज्वालामुखी फूटता है तो यह तरल शैल को भूतल से ऊपर उठा देता है। जब यह तरल शैल पृथ्वी के भीतर रहता है तो इसे मैग्मा कहते हैं। यह मैग्मा ठंडा होता है और ठोस बन जाता है। इस तरह से निर्मित शैल को आग्नेय शैल कहते हैं। इसलिए इन्हें प्राथमिक शैल कहा जाता है। ग्रेनाइट आग्नेय शैल का एक उदाहरण है। अवसादी शैल। दूसरे प्रकार के शैल अवसादी शैल हैं। इन्हें उपवेशित शैल भी कहते हैं। शैल लुढ़कते, दरकते और एक दूसरे से टकराते हैं। इससे वो छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं। इन छोटे टुकड़ों को अवसाद कहते हैं। अवसाद हवा, पानी इत्यादि द्वारा वहित और स्थापित किए जाते हैं। ये शिथिल अवसाद संपीड़ित और कठोरीकृत होकर शैल की परत बनाते हैं। इस प्रकार के शैल अवसादी शैल कहे जाते हैं। कायांतरित शैल। तीसरे प्रकार का शैल प्रथम दो प्रकार के शैल से बनता है। ये कायांतरित या परिवर्तित शैल है। उदाहरण स्वरूप, चिकनी मिट्टी स्लेट में परिवर्तित हो जाती है और चूना पत्थर संगे मरमर में परिवर्तित हो जाता है। शैल का प्रयोग। शैल हमारे लिए बहुत उपयोगी है। शैल, पिट्ठू, स्टापू इत्यादि खेलों में प्रयोग होता है। कठोर शैल का प्रयोग सड़क, मकान और इमारत बनाने में होता है। शैल का प्रयोग बेसबॉल, बल्ला, वॉशिंग मशीन, वीडियो गेम, हवाई जहाज़, कार, आभूषण इत्यादि में होता है। खनिज। बच्चों, हम शैल के बारे में जान चुके हैं। सभी शैल खनिजों से बनते हैं। आप चकित हैं कि खनिज क्या हैं। आइए जानें। चॉकलेट और कुकीज की शैल के रूप में कल्पना करें। कुकीज आटा, मक्खन, चीनी और चॉकलेट से बनता है। कुकीज शैल सदृश है और आटा, मक्खन, चीनी और चॉकलेट खनिज सदृश की तरह है।
अतः खनिज प्राकृतिक रूप से निकलने वाले पदार्थ हैं, जिससे शैल बनते हैं। दुनिया में करीब तीन हज़ार खनिज हैं, जिनमें हीरा सबसे कठोर खनिज है। क्वार्ट्ज और कैल्सिएट खनिज के सबसे प्रचलित उदाहरण हैं। खनिज के उदाहरण। खनिज मनुष्य जाति के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण हैं। कुछ खनिजों का प्रयोग ईंधन के रूप में होता है। उदाहरण स्वरूप, कोयला, प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम। कुछ का प्रयोग लोहा, तांबा उद्योग, एल्यूमीनियम, प्लेटिनम इत्यादि उद्योग में होता है। खनिज जैसे कि सोना, लिथियम का प्रयोग दवाई में होता है। नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का खाद में प्रयोग होता है। सोना, चांदी और हीरे का प्रयोग आभूषणों में होता है। खनिज के प्रयोग। खनिज हमारे जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आइए इनमें से कुछ की चर्चा करें। खनिज का प्रयोग सीमेंट के उत्पादन में होता है। इसका प्रयोग शीशा, इलेक्ट्रिक सामान और दृष्टि लेंसों में होता है। इनका प्रयोग खादों, दवाइयों, सिक्कों और आभूषणों में भी होता है। हमने क्या चर्चा की? पृथ्वी के बाह्य पटल के पदार्थ से बना हुआ कोई भी प्राकृतिक द्रव्यमान शैल कहलाता है। शैल के तीन मुख्य प्रकार हैं। आग्नेय शैल, अवसादी शैल और कायांतरित शैल। ग्रेनाइट आग्नेय शैल का उदाहरण है। चूना पत्थर और बालू पत्थर अवसादी शैल के उदाहरण हैं, जबकि संगमरमर कायांतरित शैल का उदाहरण है। खनिज प्राकृतिक रूप से निकलने वाले पदार्थ हैं, जिससे शैल बनते हैं। क्वार्ट्ज और कैल्सिएट खनिज के सबसे प्रचलित उदाहरण हैं। शैल और खनिज का हमारे जीवन में अत्यधिक उपयोग होता है।